Hello everyone, welcome to Aldrose Institute. दोस्तों, आप देख सकते हैं, इंडिया में टूरिजम सेक्टर काफी अच्छे लेवल पे ग्रोव कर रहा है, जिससे हर दिन होटल की रेशो भी बढ़ रही है और इसके साथ होटल मैनेजमेंट के कोर्स की डिमांड भी बढ़ रही है. होटल इंडेश्ट्री में जॉब करने में इंटरेश्ट रखने वाले स्टूरंट 12th के बाद इस फिल्ट से जुड़े कोर्स को करके आसानी से होटल इंडेश्ट्री में अंटरी कर सकते हैं. तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको होटल इंडेश्ट्री के सबसे पॉपलर और डिमांडिंग कोर्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसका नाम है डिप्लोमा इन होटल मैनेजमेंट जी हाँ होटल मैनेजमेंट के डिप्लोमा कोर्स के बारे में एक ऐसा कोर् तो मिलती ही है और उसके साथ साथ आप काफी अच्छे लवल पे सेल्ड़ी वियार कर सकते हैं So friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या होता है Diploma in Hotel Management का कॉर्स, कैसे आप इस कॉर्स को कर सकते हैं इस कॉर्स को करने के लिए का eligibility मतलब योगिता होती है कैसे आप इस कॉर्स में admission दे सकते हैं कितनी इस कॉर्स की fees होती है इस कॉर्स को करने के बाद करियर में आपको कौन-कौन से job opportunities बिलती है और job में कितनी salary आपन कर सकते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजी ताकि एजुकेशन, जॉब्स, करियर और बिजनेस रिलेटेड वीडियो पे आप हमेशा अपडेटेड रहें तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या होता है ये होटल मेनेजमेंट तो दोस्तो होटल मेनेजमेंट का मतलब होता है होटल को सही ठंग से मैनेज करना और होटल में होने वाली हर एक्टिविटी को सही तरीके से और टाइमली पूरा करना दोस्तो होटल इंडेस्ट्री में काफी तरह के डिपार्टमेंट्स होते हैं जैसे front office, food and beverages, kitchen और housekeeping आधी और इन सबी डिपार्टमेंट्स में कई तरह के टास्क होते हैं जैसे guest को अच्छी services देना, guest की देखवार दरना, hotel की साफ सफाई का ध्यान रखना, guest का welcome करना, guest के लिए कोर्स का मेर काम, students को सही तरीके से तयार करना होता है, कि कैसे वो hotel में guest के साथ deal करते हैं, और कैसे वो उनकी जुरूरतों के हिसाब से, उन्हें best services देते हैं, जिसे guest उनके services से पूरी तरह से सन्तुष्ट हो सके, so friends, अगर इन सभी तरह के कामों को करने में आपका interest है, और आ जिसकी टोटल डूरेशन एक साल तक ही होती है, आप इस कोर्स को मिनिममुम 12 के बाद या अपनी ग्रैजुशन के साथ या ग्रैजुशन के बाद भी कर सकते हैं, इस कोर्स को करने के लिए 12 में branch matter नहीं करती, आप किसी भी stream जैसे Arts, Commerce या Science के बाद इस को जोइन कर सकते हैं. Diploma in Hotel Management के course को दुरान आपको different subjects के बारे में बढ़ाया जाता है जैसे principles of management, food and beverages services, marketing and sales management, front office operation, hotel maintenance, organizational behavior और भी बहुत कुछ और इतना ही नई इस course को दुरान आपको grooming और personality को भी develop किया जाता है अगर आपको English में बात करने में problem होती है तो इस course को दुरान आपको spoken English की classes भी दी जाती है ताकि आप अपने English को improve कर सके और आपको इस course को दुरान different job profiles के interviews के लिए भी prepare किया जाता है ताकि आप interviews के दुरान अपना best perform कर सके और best career option परचिव कर सके और सबसे बड़ी बात हमारे institute में ये training आपको industry experts और certified trainers प्रोवाइड करते है और अगर आप diploma in hotel management के course में admission लेना चाहते हैं तो आप हमारी website www.aldroseinstitute.com पे online admission form फिल करके admission ले सकते हैं या आप हमें हमारे दिये गए number प्लस 919582309117 पे call ये WhatsApp करके भी admission के process के बारे में जान सकते हैं admission form का link हमारी इस video की description में भी दिया गया है जिसे आप description में जाकर वहां से click करके भी उसे फिल कर सकते हैं और अगर course fees की बात करो तो diploma in hotel management के course की total fees सिर्फ 55,000 रुपे तक होती है जिसे आप आसान किस्तों में मत्रब different installments में भी दे सकते हैं और अगर fees देने के लिए आप student education loan करवाना चालते हैं तो उसमें भी हम आपकी help करते हैं और अगर job opportunities की बात करें तो friends आप सोच रहे होंगे कि अगर आप diploma in hotel management के course को जोइन करते हैं तो क्या आपको इस course को करने के बाद job मिलेगी या नहीं अगर मिलेगी तो कौन से job होगी और उस job में कितनी salary होगी तो दोस्तों मैं बताना चाहता हो कि स्पोर्स को सफ़ता पुर्व पुरा करने के बाद आप आसानी से अपने skills के उनसार different sectors में job के लिए apply कर सकते हैं जैसे cruise lands और ships, hotels, multinational companies, colleges और universities, airlines और airport, guest houses और resorts, hospital administration, catering companies और भी बहुत कुछ और इन सब इस sectors में आप अलग अलग तरह की jobs के लिए apply कर सकते हैं जैसे hotel manager, customer service executive, food and beverages manager, front office manager, marketing और sales executive, manager और supervisor, bartender, housekeeping manager, banquet manager, cabin crew और flight attendant, flight supervisor, guest relations executive और बहुत कुछ और अगर salary की बात करें तो इस course को सफ़ता पुरव पुरा करने के बाद आप काफी अच्छे अलोपे salary अंद कर सकते हैं इस course को करने के बाद 2-5 लाग रुपे तक सालना आपकी सलिय तो रहेगी ही बाकी आप अपने skills के अमसाल 5-7 लाग रुपे तक सालना आप यसानी से as a fresh air level पे earn कर सकते हैं डिपेंड करता है कि आप कि इस job profile के लिए apply कर रहे हैं और इतना ही नहीं 2-3 सल के experience के साथ आप 7-10 लाग रुपे तक सालना आप यसानी से कमा सकते हैं सो अगर shortman deployment hotel management के course के बारे में बताऊं तो इस course की total duration एक साल तक की होती है जिसे आप online ये classroom training दोनों में अपनी सहुलित के अनिसार कर सकते हैं इस course को आप minimum 12 के बाद जोईन कर सकते हैं और 12 में branch matter नहीं करती आप किसी बिश्ट्रीम जैसे arts, commerce और science के बाद इस course को जोईन कर सकते हैं इस course की total fees सिर्फ 55,000 रुपे तक होती है जिसे आप आसान किस्तों में भी दे सकते हैं अगर average salary की बाद करूं तो इस course को करने के बाद 2-5 लाग रुपे तक सालना आपकी salary तो रहेगी ही बाकी आप अपने skills के उनसार 5-7 लाख रुपे तक सालना प्यासाने से as a fresher level पे earn कर सकते हैं और अगर job opportunities की बाद करें तो इस course को सफलता पुरा-पुरा करने के बाद हम आपकी job लगने में भी पुरी साहता करते हैं So friends, thank you so much आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको diploma in hotel management के course के बारे में सब समझ आया हो अगर फिर भी score से समझेत आपका कोई भी question है तो बेजे जगा आप comment section में comment करके या हमें हमारे दिये गए number plus 919582309117 और हमारे ट्रेनिंग लोकेशन से दिल्ली एंड देहा दूनोली थैंक यू सो मुच फ्रेंड्स मैं आपके इच्छे करियर की कामना करता हूँ